Welcome friends, हमारी ये viewer है अर्चना, जिन्होंने मुझसे पूछा है कि वैलिडेशन, बिट्विन वाला वैलिडेशन कैसे लगा है, तो इन्होंने क्या आखा है, मैं एक चक्क लिए आपको बताता हूँ Sir, how to apply validation rule to enter in between 6500 and 20,000 तो ये इन्होंने पूछा है, तो इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो चलिए आईए समस्ते हैं, यहाँ पर create पर click करता हूँ और जैसे ही create पर click करेंगे, तो आपके सामने एक नई window आईगी, वो नई window कुछ इस तरह की होगी, आप देख सकते हैं इसको यहाँ से मैं view पर click करना है, और design view पर आ जाना है, यहाँ table 1 आ रहा है, चलिए table 1 ही रहने देते हैं, यहाँ पर कर देते हैं ID, क्यों आईडी ही रखते हैं, ID ठीक है, यहाँ पर करता हूँ product name, आप आएंगे तो यहाँ पर product की price आएगी, तो यहाँ पर मैं validation use करना है, तो यहाँ पर मैं currency रखता हूँ, ठीक है, यह currency रखा मैंने, और यहाँ पर जैसे ही आएगी, तो validation rule दिया हुआ है तो अब आपको देखिए, इनों ने कहा है कि जो price है, अबलब जो validation लगाना है, वो कुछ इस तरह का होना चाहिए, कि 6500 से लेकर, 6500 से लेकर, और 20,000 के बीच में यह validation हमें देना है, तो चलिया, यह समझते हैं इसको कैसे देंगे, ठीक है, तो हमें यहाँ पर लिखना है, यह दिखिए, यह जो validation rule है, यहाँ पर लिखना है, between, ठीक है, यहाँ पर 6500, यह हो गया, and 20,000, तो यह 20,000 लिख दिया, बस हो गया, अब यहाँ पर आप text दे सकते हैं इसके लिए, तो यहाँ पर मैं validation लिख देता हू, validation, ठीक है, आपको related चीज भी लिख सकते हैं, आप यहाँ पर जब आएंगे, तो यहाँ पर जैसे माल लिखता हूँ, मैं desktop, यह desktop लिखा मैंने, और यहाँ पर अगर price में 3000 देने की कोसिस करता हूँ, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यह देखिए, नीचे दिखा रहा है validation, जैसे ही मैं यहाँ पर click करता हूँ, तो यह दिखा रहा है validation, यह दिखा रहा है, कम से कम यहाँ 6500, यह लिख पाएंगे, ठीक है, यहाँ पर आता हूँ, यहाँ पर मैं mouse की बात कर लेता हूँ, तो mouse का तो price बहुत कब होता है, तो 120 रुपय अगर देने की कोशिस करेंगे, तो देखिए नहीं, यहाँ पर लिख यहाँ पर mobile जो है, आपकी 22,000 रुपय की है, तो क्या 22,000 एक्सेप्ट करेगा यह, नहीं, एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो यह देखिए, यहाँ पर भी कह रहा है validation, तो यहनि कि आपको कीमत जब भी रखनी है, तो 20,000 तक, देखिए 20,000 तक रख पाते हैं नहीं, तो यह दे लिखा मैंने laptop, ठीक है, और यहाँ पर laptop की कीमत आएगी, तो laptop की कीमत है, 66,000, तो यह दे लिखा मैंने, और जैसे ही, enter करने का परियास करेंगे, तो यहाँ पर देख पहेंगे, validation दिखा हुआ रहा है, तो problem है, तो आपको कम करना ही पड़ेगा यह, तो इसको आप कर दीजे 20,000, तो 20,000 जैसे ही करेंगे, तो यह accept कर जाएगा, तो यह validation rule है, जो आपने पूछा था, अगर वीडियो पसंद आए, तो इसे share करें, thank you for watching this video.